जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे basic Gyan यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम आपके लिए जो SSC MTS के एग्ज़ाम चल रहे हैं उसके जो 8 अक्टूबर की जो शिफ्ट फर्स्ट है उसके जो एमसीक्यू हैं वह लेकर के हम आए हैं आपके लिए। तो आप इस जो वीडियो में अंत तक बनी रहिएगा क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आपके लिए नॉलेज मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं और आपका ज़्यादा समय हम नहीं लेंगे। तो चलिए, हमारा जो आज का पहला क्वेश्चन है, गीत गोविंद के लेखक कौन है? तो जो गीत गोविंद है उसके जो लेखक हैं जयदेव हैं। कौन है? जयदेव हैं। नेक्स्ट है, कौन खुद का डीएनए रखते हैं और अपने कुछ प्रोटीन का संश्लेषण कर सकते हैं? तो वह हो जाएंगे क्लोरोप्लास्ट। कौन हो जाएंगे? क्लोरोप्लास्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में जनगणना जनगणना अधिनियम डैश डैश के प्रावधानों के तहत आयोजित की जाती है। तो वह की जाती है जनगणना अधिनियम 1948, यानी कि भारत में जनगणना जनगणना अधिनियम 1948 के प्रावधानों के तहत आयोजित की जाती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, तमस उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो जो तमस उपन्यास है, तमस का अर्थ होता है अंधकार। तमस उपन्यास के लेखक हैं वह हैं भीष्म साहनी। कौन है? भीष्म साहनी हो जाएंगे। और अगर आपको टेस्ट लगाना है तो आप the Amrit education test series को फॉलो कर सकते हैं। वहां पर आपको प्रत्येक एग्जाम के लिए टेस्ट प्रोवाइड किए जा रहे हैं। बारह हज़ार प्लस यहां पर आपको टेस्ट मिलेंगे केवल पाँच सौ उनचास में। अब भी जो है स्पेशल नवरात्रि स्पेशल दस परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। अगर अगर आपकी एमटीएस परीक्षा में पंद्रह से बीस दिन, दस से पंद्रह दिन अगर आपके एग्ज़ाम में है तो आप इसे ज़रूर खरीद सकते हैं। यहाँ यहाँ से आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, हिमालय की कंचनजंगा चोटी की ऊंचाई कितनी है? तो वह है आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर। कितनी है? आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर। नेक्स्ट है, ललित कला अकादमी राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 किसे दिया गया था? तो किसे? पवन कुमार को दिया गया था। किसे दिया गया था? पवन कुमार को दिया गया था। मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य पर शासन किया? तो किसने? शुंग वंश ने। किसने किया? शुंग वंश ने किया। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के अटॉर्नी जनरल को संसद के किसी भी सदन में बोलने और अन्यथा कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार होगा? तो वह अनुच्छेद अट्ठासी। कितना? अनुच्छेद अट्ठासी। नेक्स्ट है, स्वच्छ भारत अभियान महात्मा गांधी की जयंती के अवसर पर शुरू किया गया था, वह कौन सा था? तो वह था, उनकी जो जयंती थी एक सौ पैंतालीसवीं जयंती थी। कौन सी जयंती थी? एक सौ पैंतालीसवीं जयंती थी।
नेक्स्ट है एक साथ एक दिन एक घंटा, जो है एक साथ एक दिन एक घंटा, यह अभियान किसके द्वारा, किससे संबंधित है? तो यह जो अभियान है यह महात्मा गांधी से संबंधित है। किससे संबंधित है? महात्मा गांधी से। एक साथ एक दिन एक घंटा। नेक्स्ट जो है 2011 में भारत की किस राज्य में, भारत के किस राज्य में हिंदू आबादी का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो जो हिंदू आबादी का सबसे अधिक प्रतिशत है वह है हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश आपका जो है राइट आंसर हो जाएगा। और अगर आपको ये हमारी जो जानकारी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि हमें फ़िलहाल में इतने ही क्वेश्चंस मिले थे तो हमने जितने मिले थे आपके लिए दे दिए हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए। हम ऐसे ही जो जानकारी हैं आपके लिए जो ज़रूरी हैं हम लेकर आते रहते हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कर देना ताकि जिसको ज़रूरत है उस तक ये जो वीडियो है पहुंच जाए। और अगर टेस्ट लगाना चाहते हैं तो आप the Amrit education app download करें, वहाँ से टेस्ट लगा सकते हैं। उसकी जो लिंक है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहाँ से भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर प्ले स्टोर से भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।